आप देख रहे हैं अपना लाइब डॉट न्यूज और मैं हूँ पंकस भट मैं इस समय भागलपूर संसदिया छेत्र का दौरा कर चुका हूँ शभी विधान सभा में गया वहां के लोगों से बात की वहां के जन प्रतिनिधी से बात किया जन प्रतिनिधी के बातों से हमें तो पक्षपात में जर आया लेकिन जब आम लोगों से मेरी बात हुई और जो बातें सामने आई है वो ठीक पिछले 2014 का जो चुनाव था जिसमें सायद सानवाज हुसैन और बुलो मंडल का जो टक्कर था जिसमें बुलो मंडल की जीत हुई थी बहुत कम आंतर से उनकी जीत हुई थी लेकिन इस बार परिस्तितियां बदलती नजर आ रही है लेकिन ये कहीं से भी नहीं कहा जा सकता कि कोई या गुलो मंडल या अजय मंडल जीत ही जाएंगे सस्पेंस बरकरार है अगर माय समी करन महागडवंदन का अगर काम करता है तो ऐसी परिस्तिती में भागलपूर संसदिय छेत अलग दिशा ले सकती है गुलो मंडल की तरफ जा सकती है यदि प्रधानमंत्री नरेंदर मोदी के आने का प्रभाव पड़ा हो तो करबठ एंड पासवान बोटरों से मिले कि हम देखते हैं कि रामिलास पासवान की क्या पकड़ है तो वो पकड़ कुछ धीला नजर आया पच्चास परतिसत जो पासवान के बोटर है वो निश्चित रूप से महागडवंदन की तरफ चले गए हैं शवर्न जो हैं यहां पे पूरी तरी से अगर आप देखें तो नरेंद्र मोदी ही कहीं न कहीं भागलपूर से भी लड़ रहे हैं मैं पंकस भर्ट भागलपूर सैद्पूर